हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे वेरिएशन ऑफ Magnetic Declination की। तो before we understand the variation of magnetic declination, first of all we understand the magnetic declination. तो जैसा कि हम लोग प्रीवियस वीडियो में हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि magnetic Declination क्या होता है। तो ट्रू मेरिडियन जो होता है, ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल से ज्योग्राफिकल साउथ पोल का जो लाइन जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, ट्रू मेरिडियन बोलते हैं। तो उसको हम लोग ट्रू नॉर्थ बोल दें। और मैग्नेटिक मेरिडियन जिसको हम लोग बोलते हैं, अगर हम मैग्नेटिक नीडल को फ्रीली सस्पेंड करते हैं तो एक लाइन ऑफ डायरेक्शन को शो करता है, that line is known as magnetic meridian. तो वो जो मैग्नेटिक मेरिडियन होता है, इसका मैग्नेटिक नॉर्थ ये बोल दे, this is magnetic south, this is true south. तो इन दोनों के बीच का जो हॉरिजॉन्टल एंगल बनता है, यानी कि ट्रू मेरिडियन और मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच का जो एंगल बनता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, magnetic Declination बोलते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, Magnetic Declination. ओके, तो ये है Magnetic Declination. तो समय के साथ समय के साथ डिक्लाइनेशन क्या होता है, चेंज होता रहता है। जैसे अभी आप जो देख रहे हैं डिक्लाइनेशन, ये डिक्लाइनेशन ईस्ट है, और यही अगर मैग्नेटिक मेरिडियन इस साइड झुका होता, यानी कि दैट साइड, तो इसे हम लोग बोलते हैं डिक्लाइनेशन वेस्ट। तो ये जो है टाइम के साथ ये क्या होता है, चेंजेज आते रहता है, वेरिएशन देखने को मिलता है Magnetic Declination में। ये हो सकता है डिक्लाइनेशन ईस्ट हो या डिक्लाइनेशन वेस्ट हो जाए। तो इसलिए इसी बेस्ड पर Magnetic Declination को चार पार्ट में हम लोग नाम से जानते हैं, बेस्ड ऑन their reasons, किस कारण से उसमें वेरिएशन आया है उसके अकॉर्डिंग इसको हम लोग चार नाम से जानते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, secular variation, annual variation, diurnal variation and irregular variation. ठीक है, तो एक एक करके हम लोग समझते हैं कि किसको हम लोग क्या-क्या बोलते हैं। तो सबसे पहला जो है वो है Magnetic Declination का, वो है secular variation. सो लैंग्वेज में देखते हैं, the magnetic declination at a place is not constant, it varies due to the following reasons. So कुछ कुछ रीजंस हैं जिसके कारण ये Magnetic Declination है जो वेरी करता है। तो secular variation जो होता है वो, वो रीजन है कि जब आपका ट्रू मेरिडियन, मैग्नेटिक मेरिडियन जो है पेंडुलम की तरह काम करे। पेंडुलम मीन्स जैसे कि अभी इधर है, जितना भी एंगल हो, सपोज ये थीटा ईस्ट था, सौ सालों में ये इधर से किधर आ जाए, इधर आ जाए, इतना ही एंगल से ये डिक्लाइनेशन ईस्ट था, डिक्लाइनेशन वेस्ट, और फिर सौ सालों में इधर आ जाए, फिर सौ सालों में इधर चले जाए, तो ये क्या कर रही है, पेंडुलम की तरह काम कर रही है। तो अगर इस टाइप का वेरिएशन देखने को मिलता है कि डिक्लाइनेशन जो है वो सौ सालों में एक साइड से स्विंग होकर दूसरे साइड चली जाती है, तो उसको उस टाइप के वेरिएशन को हम लोग secular variation कहते हैं। तो जैसा कि आप लोग लैंग्वेज में इसको देख सकते हैं, secular variation क्या है, the magnetic meridian behaves like a pendulum. Magnetic meridian क्या है, पेंडुलम की तरह रिएक्ट करता है। अगर डिक्लाइनेशन ईस्ट थर्टी डिग्री था तो डिक्लाइनेशन वेस्ट थर्टी डिग्री हो जाता है with respect to true meridian. किसके रेस्पेक्ट में? ट्रू मेरिडियन के रेस्पेक्ट में। आफ्टर एवरी हंड्रेड ईयर और सो, सौ साल या उससे अधिक। It swings from one direction to the opposite direction and hence the declination varies. This variation is known as secular variation. तो इस टाइप का जो वेरिएशन होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? Secular variation कहते हैं। Next is annual variation. Annual variation क्या होता है? एक तो एनुअल से आपको पता चल गया होगा कि ये ईयरली बेसिस पे होगा, जहाँ पे secular variation जो है सौ सालों का कुछ वेरिएशन के बारे में बताता है, तो Annual variation जो है ईयरली वेरिएशन को शो करता है, इसलिए इसका नाम Annual variation है। हालांकि ये किस रीजन से होता है, तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हमारा अर्थ जो है वो क्या है, रोटेट करता है, है ना, रोटेट करते रहता है पूरे सालों भर, है ना, एक साल में पूरा रोटेट करता है। और वो क्या है, अपने ही एक्सिस में क्या है, कुछ डिग्री से इन एक्सिस से इंक्लाइंड है, कुछ ऐसे करके रोटेट करता है एक्सिस से, ठीक है। और ये जो पाथ है जो सन के अराउंड वो घूमता है वो एक इलिप्टिकल पाथ है। तो इसके कारण जो एक साल वो जो घूमता है और उसका जो एक्सिस जो है वो आपका इंक्लाइंड होते हुए, इसके कारण यानी एक साल में इसके कारण अर्थ के rotation around the sun in an elliptical path with inclined axis, इसके कारण जो वेरिएशन आता है magnetic Declination में एक साल के अंदर, उस टाइप के वेरिएशन को हम लोग क्या कहते हैं, Annual variation कहते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर the magnetic declination varies due to the rotation of the earth, earth के रोटेशन के कारण विथ इट एक्सिस इंक्लाइंड, इसका एक्सिस जो इंक्लाइंड है in an elliptical path around the sun during a year, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, Annual variation कहते हैं। This variation is known as annual variation and the amount of variation is about one to two minute. और ये जो वेरिएशन देखने को मिलता है वो वन टू टू मिनट का वेरिएशन देखने को मिलता है। So this is the annual variation. Next, so next is diurnal variation. In diurnal variation, in diurnal variation it is the rotation of earth on its own axis. जो अर्थ जो है अपने ही एक्सिस में जो रोटेट करता है, जिसके कारण जो एक दिन में पर्टिकुलर डे that is चौबीस ट्वेंटी फोर आवर्स में एक दिन में अर्थ के अपने ही एक्सिस में रोटेशन के कारण जो वेरिएशन आता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, Diurnal variation बोलते हैं। तो आप लैंग्वेज में भी एक बार देख सकते हैं, the magnetic declination varies due to the rotation of earth on its own axis in twenty four hours. इस टाइप का वेरिएशन को, this variation is known as diurnal variation. तो अर्थ के रोटेशन अपने ही एक्सिस में जो वो रोटेट करता है चौबीस घंटे में, जिसके कारण magnetic Declination में कुछ वेरिएशन आता है, तो इस वेरिएशन को हम लोग Diurnal variation कहते हैं। The amount of variation is found to be three to twelve minute, और इसके कारण जो वेरिएशन देखने को मिलता है वो तीन से बारह मिनट का देखने को मिलता है।
चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे वो है irregular variation. So irregular variation क्या होता है कि वेरिएशन, वो वेरिएशन जो magnetic Declination में देखने को मिलता है नेचुरल काउजेज के कारण और वो सडनली देखने को मिलता है। नेचुरल काउजेज जैसे कि अर्थक्वेक्स हो गया, वॉल्केनिक इरप्शन हो गया, सुनामी हो गया, कुछ इस टाइप का काउजेज के कारण सडन देखने को मिलता है कि अभी कुछ magnetic Declination था और सडन इस टाइप का जो नेचुरल काउजेज होने के कारण वेरिएशन देखने को मिला कि तुरंत सडन चेंज हो गया। तो इस टाइप का जो वेरिएशन होता है उसको हम लोग irregular variation कहते हैं। तो जैसा कि हम लोग देख सकते हैं the magnetic declination is found to be very suddenly. तो magnetic Declination हम लोग देखते हैं कि अचानक से क्या हो गया कि वेरी कर गया due to some natural causes. किसके कारण? नेचुरल काउजेज के कारण, जो कि क्या हो सकते हैं such as earthquake, volcanic eruption, tsunami and so on. ऐसे बहुत सारे इस टाइप के जो काउजेज के कारण वेरिएशन देखने को मिलता है magnetic Declination में। इस वेरिएशन को हम लोग क्या कहते हैं, irregular variation कहते हैं। तो इस तरीके से magnetic Declination में इस तरीके से चार टाइप के वेरिएशन हम लोग देखने को मिलता है, secular variation, annual variation, diurnal variation and irregular variation. अगर आप कंपेयर करना चाहें तो आप देख के समझ सकते हैं कि पहला जो वेरिएशन है वो secular variation है और वो हंड्रेड ईयर्स में देखने को मिलता है। दूसरा जो वेरिएशन है Annual variation है, ये secular variation के लिए हो गया। Annual variation जो होता है वो होता है वन ईयर्स के लिए। वहीं पर आप अगर Diurnal variation की बात करें तो ये होता है ट्वेंटी फोर आवर्स या फिर अ डे, एक दिन के लिए। और बात की जाए इरेगुलर की तो ये सडन होता है, यानी इंस्टेंट बोल सकते हैं, तो ये सडन होता है, यानी पहले hundred years, then one years, then a single day और ट्वेंटी फोर आवर, then sudden. तो इस टाइप से चार टाइप्स में क्या है magnetic Declination का वेरिएशन को हम लोग स्टडी करते हैं। आगे हम लोग बात करेंगे दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, जो कि है Isogonic और Agonic Line. तो Isogonic line किसे बोलते हैं और Agonic Line किसे बोलते हैं, तो ये दोनों टर्म्स जो है रिलेटेड टू magnetic Declination है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि magnetic Declination किसी जगह पे देखने को मिला मिलता है, तो magnetic Declination कहीं ऐसा जगह है वो वो पॉइंट जो सेम magnetic Declination को शो कर रहा है। Magnetic Declination जैसा कि हम लोग जानते हैं कि magnetic Declination जो होता है वो ईस्ट भी हो सकता है और वेस्ट भी हो सकता है। तो सपोज कीजिए कि किसी जगह का magnetic Declination जो है वो ईस्ट है, ईस्ट है या फिर वेस्ट है, कुछ भी हो सकता है। तो सपोज कीजिए कि आपका ऐसा पॉइंट, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर भी टू डिग्री ईस्ट है, यहाँ पर भी दो डिग्री ईस्ट और यहाँ पर भी टू डिग्री ईस्ट, तो ये जो लाइन पास करेगा ये क्या है, ये लाइन पे जितने भी पॉइंट्स हैं वो सेम डिक्लाइनेशन को शो कर रहे हैं। तो ऐसा लाइन जो सेम डिक्लाइनेशन को शो करे उसको हम लोग Isogonic line कहते हैं। और वो लाइन जिस पे जीरो डिक्लाइनेशन को शो किया जाता है, वो लाइन जहाँ पर जीरो डिक्लाइनेशन शो करे उसको हम लोग Agonic लाइंस कहते हैं।
चलिए इसको एक और एग्जांपल समझते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर three degree west, three degree west, यहाँ भी थ्री डिग्री वेस्ट, और यहाँ पर two degree east, two degree east और टू डिग्री ईस्ट। तो ये जो लाइन बनेगा इसको हम लोग क्या कहेंगे, Isogonic line बोला जाएगा। और ये Isogonic line जो होगा यहाँ पर टू डिग्री ईस्ट के लिए है, ये isogonic line three degree east west के लिए। तो इसको हम लोग बोलेंगे Isogonic line क्योंकि वो इस लाइन पे जितने भी डिक्लाइनेशन है वो क्या है, तीन डिग्री यानी सेम डिक्लाइनेशन को शो कर रहा है। इस लाइन पे भी क्या है, सेम डिक्लाइनेशन को शो कर रहा है, इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं Isogonic line. और Agonic line उस लाइन को बोलेंगे जहाँ पर डिक्लाइनेशन क्या होगा, जीरो होगा। सपोज यहाँ पर डिक्लाइनेशन जीरो है, यहाँ भी जीरो है, यहाँ भी जीरो है, तो ये लाइन जो बनेगा ये क्या कहलाएगा, जीरो डिग्री डिक्लाइनेशन यानी कि Agonic line कहलाएगा। तो हम लैंग्वेज में भी देख सकते हैं, line passing through the points of equal declination, जैसे कि ये जो है five degree west, three degree west, three degree east, five degree west, तो ये सब लाइंस क्या कहलाएंगे, Isogonic लाइंस कहलाएंगे। और ये लाइन जो है आपका जीरो डिक्लाइनेशन वाला, उसको हम लोग Agonic line कहते हैं। So line passing through the points of equal declination are known as isogonic line and line passing through the point of zero declination is said to be agonic line. So hopefully आप लोगों को समझ आएगा। Okay, thank you.